Hello friends, welcome to my YouTube channel Competition Tak। और आज की इस video में हम बात करेंगे CTET July 2021 एग्जाम का नोटिफिकेशन जो कि अभी तक रिलीज नहीं हो पाया है, उसके बारे में लेटेस्ट हमें अपडेट मिली है। जो media reports है जी न्यूज़ की, उसके अनुसार इसमें डेट्स दी गई है, तो कंप्लीट डिटेल्स आपको दिखाऊंगा। लेकिन जिससे पहले video में स्टार्ट करूं, जो भी स्टूडेंट्स हमारा चैनल Competition Tak पहली बार देख रहे हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन पर जरूर प्रेस करें। और इस video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे WhatsApp GROUP का लिंक दिया गया है, जहां पे आप हमें फॉलो कर सकते हैं ताकि अपडेट्स आपको टाइमली मिल-, मिलते रहें। तो कंप्लीट डिटेल्स मैं आपको न्यूज़ दिखाता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सीटेट की भर्ती के लिए नोटिफिकेशन अभी तक जारी नहीं किया गया, लेकिन media reports की माने तो यह नोटिफिकेशन 25 जून से पहले किसी भी वक्त जारी किया जा सकता है। Central board of secondary education की तरफ से सेंट्रल TEACHER ELIGIBILITY TEST की परीक्षा हर वर्ष दो बार दिसंबर और जून में आयोजित की जाती है। लेकिन आपको पता है कि जो जुलाई 2020 में एग्जाम होना था वो कोविड नाइन्टीन के कारण कंडक्ट नहीं हो पाया था और वो एग्जामिनेशन अभी 31 जनवरी 2021 को कंडक्ट किया गया था। तो अभी जो नया एग्जामिनेशन है उसकी ये उम्मीद है कि 25 जून से पहले पहले आपका नोटिफिकेशन रिलीज़ हो जाएगा और आप लोग अपना फॉर्म ऑनलाइन अप्लाई कर पाएंगे। तो ये कंप्लीट डिटेल्स थी। अभी जी न्यूज़ की ये लेटेस्ट न्यूज़ है आज की 22 जून 2021 की डेट में कंप्लीट डिटो जो मैं आपको दिखा रहा हूँ जी न्यूज़ की न्यूज़ के अनुसार ये डिटेल्स मैं आपको बता रहा हूँ। बाकी अभी तक ऑफिशियल अपडेट उस पर नहीं आया, लेकिन सी सीटेट ने एक नया नोटिफिकेशन कल रिलीज़ किया है, वो उन विद्यार्थियों के बारे में जिनकी वैलिडिटी टेट की बढ़ा दी गई है, जो पहले मतलब 2011 में अपीयर हुए थे और उनकी वैलिडिटी बढ़ाई गई है, उसके बारे में नोटिफिकेशन जारी किया है 21 जून 2021 की डेट में। इसमें कहा गया है कि उनके लिए कोई अलग से सर्टिफिकेट जारी नहीं किया जाएगा, लेकिन उनकी वैलिडिटी लाइफ टाइम मान ली जाएगी। तो ये डिटेल्स थी हमारी आज की सीटेट की, जो भी अपडेट हमें मिली आप लोगों तक पहुंचाई है। तो जो भी updates government examination, government job से संबंधित एग्जामिनेशन और क्लासेज के जो भी इसमें आए आप लोगों तक पहुंच सके, इसलिए आप हमारे चैनल Competition Tak को जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर प्रेस करना ना भूलें।